नमस्कार, ये है Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ RJ Anju. बॉलीवुड की खबरों में आज मैं फिर से लेकर आई हूं आपके लिए एक दिलचस्प खबर। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी में बॉलीवुड के दिग्गज सितारों ने शिरकत की। इस दौरान सलमान खान और ऐश्वर्या राय भी नजर आए। जहां सलमान अपनी बहन अलवीरा के साथ फंक्शन में शामिल हुए तो वहीं ऐश्वर्या बच्चन फैमिली से अलग बेटी आराध्या के साथ पहुंची। अब अनंत राधिका की शादी से एक फोटो वायरल हो रही है, जिसमें ऐश्वर्या राय सलमान खान के साथ पोज देती दिखाई दे रही है। वायरल फोटो में ऐश्वर्या राय सलमान खान का बाजू थामे पोज देती दिख रही है। इस दौरान सलमान की बहन अलवीरा भी तस्वीर में उनके साथ नजर आ रही है। जहां सलमान ब्लैक कलर के कुर्ते में दिख रहे हैं तो वहीं ऐश्वर्या लाल सूट में खूब जच रही है। लेकिन हम आपको बता दें कि अनंत राधिका की शादी से वायरल हो रही ऐश्वर्या और सलमान खान की ये फोटो बिल्कुल फेक है। ऐश्वर्या राय ने अभिषेक बच्चन से अलग होने के बीच सलमान खान के संग पोज दिया। क्या है इस वायरल फोटो का सच, चलिए हम आपको बताते हैं। सलमान खान और ऐश्वर्या राय की वायरल इस फोटो का सच ये है कि वह फंक्शन में सलमान ने सिर्फ अपनी बहन अलवीरा के साथ पोज दिए थे। वहीं ऐश्वर्या राय ने सोलो तस्वीरें खिंचवाई थी। ऐसे में किसी सोशल मीडिया यूजर ने दो तस्वीरों को एडिट करके मर्ज कर दिया और सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया, जिसके बाद ये खबरें आने लगी कि ऐश्वर्या राय और सलमान खान ने एक साथ फोटोज क्लिक करवाई। पति अभिषेक से क्या अलग हो रही है ऐश्वर्या? तो हम आपको ये बता दें कि इन दिनों ऐश्वर्या राय के पति अभिषेक बच्चन से अलग होने की खबरें सामने जरूर आ रही हैं। अनंत अंबानी की शादी के फंक्शंस में ऐश्वर्या बच्चन फैमिली के साथ नहीं दिखी। जहां अभिषेक बच्चन अपनी मां जया और बहन श्वेता के साथ पहुंचे तो वहीं ऐश्वर्या अपनी बेटी आराध्या के साथ अलग दिखी। नब्बे के दौर में थे सलमान ऐश्वर्या इश्क में, ये तो हम सभी जानते हैं। तो ऐश्वर्या रॉय और सलमान खान नब्बे के दशक में जब साथ में थे, अंत में एक दूसरे को डेट किया। उस समय उनकी लव स्टोरी के खूब चर्चे हुआ करते थे। हालांकि कुछ समय बाद दोनों का ब्रेकअप हो गया और दोनों स्टार्स ने अपने अपने रास्ते अलग कर लिए। तो बॉलीवुड की खबरों में आज इतना ही। हम फिर मिलेंगे अगली दफा बॉलीवुड की कोई अन्य दिलचस्प खबर लेकर। तब तक के लिए करते रहिए काम, देखते रहिए Radio Hindustan और बोलते रहिए जय श्री राम। नमस्कार।
Radio Hindustan.